मामी अपने भांजे के साथ संबंध बना रही थी और तभी क्या होता है, पति ने उन दोनों को लाइव देख लिया और फिर होती है खून की होली और मामा की हो जाती है दर्दनाक मौत। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई हम यहाँ पर जानने वाले हैं और वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना उत्तर प्रदेश के मेरठ के भावनपुर थाना इलाके के कीना नगर की है। दोस्तों, कीना नगर के अंदर अनिल नाम का एक शख्स रहा करता है जिसकी उम्र 40 साल है और वह दिहाड़ी मजदूर है पेशे से। उसके साथ उसकी पत्नी पूनम जो कि 48 साल की है, उनकी एक बेटी है अंजलि जो कि 6 साल की है और एक बेटा है देव जो कि 4 साल का है, यानी कि बच्चे अभी छोटे हैं। अनिल दिहाड़ी मजदूरी करके अपने पत्नी और अपने बच्चों का भरण पोषण कर रहा होता है। लेकिन दोस्तों, जब औरत की निगाह उठने लगती है तो फिर पति चाहे कितनी भी सेवा करे उसको मंजूर नहीं होता है। अब यहाँ पर क्या होता है, 21 दिसंबर को अनिल एक दिन अपने बिस्तर से उठता ही नहीं है। जैसे वह उठता नहीं है तो बच्चे कहते हैं पापा उठो, चाय पियो, लेकिन पापा उठे तो ना, क्योंकि वह तो मृत हो चुका था, मर चुका था। अब यहाँ पर पूनम जोर जोर से रोने लगती है। सास ससुर पड़ोस में ही रहते थे, वह भाग करके आते हैं कि क्या हुआ, तो पूनम बताती है कि आपका बेटा उठ ही नहीं रहा है, लगता है इसको रात को हार्ट अटैक आया था, पता नहीं इसकी मौत कैसे हो गई। माँ बाप भी उस बच्चे के रोने लगते हैं, आस पड़ोस के लोग भी वहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं और किसी को कुछ भी पता नहीं था कि आखिर हुआ तो हुआ क्या। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो बेटी अंजलि होती है, गांव वाले उन बच्चों को अपनी गोद में ले लेते हैं। तो अंजलि किसी गांव वाले को कुछ ऐसी बात बता देती है कि वह गांव वाला जो व्यक्ति होता है उसकी आंखें फट जाती हैं, फटी फटी रह जाती हैं और फिर यहाँ पर पुलिस बुलाई जाती है गांव वालों के कहने पर। पुलिस आती है, मामले की छानबीन करती है, लाश को अपने कब्जे में लेती है। और यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, अंजलि से जब पुलिस पूछती है कि आखिर हुआ क्या, तो अंजलि वहाँ पर भी यही बताती है कि इसको हार्ट अटैक आया था इसलिए इसकी मौत हो गई। लेकिन पुलिस तो पक्के सबूतों पर काम करती है, ऐसे ही किसी के कहने देने से कुछ नहीं होता है। अब यहाँ पर पुलिस उससे जब अच्छी तरह से उसकी पिटाई कुटाई करती है तो यहाँ पर अब वह महिला सारी सच्चाई पुलिस के सामने बयां करती है। महिला बताती है कि उसका पति अनिल दिहाड़ी मजदूरी किया करता है, अच्छे से कमाता है, सारे पैसे घर ला कर देता है, बहुत ही अच्छा इंसान था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, अब वह अपने घर को ही पुतवाना और लिपवाना चाहते थे, तो अपने घर की ही मरम्मत करवाने के लिए अब यहाँ पर उनको मजदूर चाहिए थे। तो जो यह लड़ औरत होती है पूनम, यह अपने पति अनिल से कहती है कि भांजे को बुला लो। भांजे का नाम होता है राहुल, वह भी लिपाई पुताई किया करता था और कहती है कि उसको बुला लो, यहाँ पर आके वो करवा लेगा।
काम को। तो भांजे को बुला लिया जाता है और घर की रंगाई पुताई में वह लोग लग जाते हैं। लेकिन यहाँ पर मामी अपने भांजे से ही अपने नैन मिलाने लगती है और उसके साथ वह संबंध बनाने लगती है उसी घर के अंदर। इसी तरह से मामला चल रहा था, तकरीबन 10-12 दिन गुजर जाते हैं और जब 10-12 दिन गुजर जाते हैं तो अब यहाँ पर पति अनिल को पता लग जाता है कि उसकी पत्नी आखिर क्या गुल खिला रही है। तो वह अपनी पत्नी को समझाता है और अपना जो भांजा होता है उसको घर से भगा देता है। लेकिन पत्नी और भांजे के दिलों में आग लगी हुई थी, उनको तो एक साथ ही रहना था, उनको तो बहुत बुरा लगता है जब उनको दूर कर दिया जाता है। तो दोस्तों, जब ऐसी कंडीशन हो जाती है तो फिर यहाँ पर हत्या की ही परिस्थिति बनती है। अब जो पत्नी होती है वह अपने भांजे से कहती है कि तुम्हारा मामा तो हमें मिलने ही नहीं देगा, ये बड़ा कबाब में हड्डी बना, क्यों ना इसको रास्ते से हटा देते हैं। तो भांजा भी उसकी बातों में आ जाता है और अब यहाँ पर क्या होता है, षड्यंत्र रचा जाता है। जो भांजा राहुल होता है वह शराब की बोतल लेकर आता है और आकर के अपने मामा के पैर पकड़ लेता है कि मामा मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई, लेकिन अब बात गई सो गई, अब आगे से कुछ नहीं होगा। तो अपने मामा को शराब पिलाने लगता है। दोनों मामा भांजे वहीं बैठकर शराब पी रहे होते हैं और जब यहाँ पर मामा अनिल को शराब ज़्यादा चढ़ जाती है तो अनिल की पत्नी आती है, उसके हाथ पैर पकड़ती है और जो अनिल का भांजा होता है राहुल, वह उसके गले को दबाने लगता है। तभी दोनों बच्चे जो दूसरे कमरे में सोए हुए थे वह वहाँ पर आ जाते हैं। तो वह अपनी बेटी और बेटे को उठाकर जो पत्नी होती है पूनम, दूसरे कमरे में ले जाती है और कहती है कि तुम्हारे पापा के पैर में दर्द है, उसको हम सही कर रहे हैं, पैर को दबा रहे हैं। तो यहाँ पर वह उसको दबा करके, उसके गले को दबा करके जान से मार देते हैं दोनों मामी भांजे। दोस्तों, उसके बाद ये रटते हैं, रचते हैं ढोंग, लेकिन हर ढोंग का पर्दाफाश हो जाता है और आज के ज़माने में तो चुटकियों में यह काम होता है, क्योंकि आजकल तो जो मोबाइल वगैरह होते हैं इनसे बहुत जल्दी इंसान पकड़ लिया जाता है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, अब वह जब यह बात बताती है तो गांव वाले लोग भी हैप रह जाते हैं। वह भी यह कहते हैं कि आखिर कैसी पत्नी है जिस पत्नी के लिए पति रात दिन कमाता है, पैसे इकट्ठे करता है और उसी पत्नी ने आज अपने पति की जान ले ली। तो इस संसार में कोई किसी का नहीं है दोस्तों। कई बार पासे उल्टे पड़ जाते हैं, कितना भी परिवार के लिए कर लो, लेकिन परिवार कई बार उस इंसान की जान का आफत बन जाता है। यहाँ पर ऐसा ही इस आदमी के साथ हुआ। इसका क्या कसूर था जो कि अपने बच्चों का भरण पोषण अच्छे से कर रहा था, लेकिन फिर भी इसकी जान चली गई। सिर्फ और सिर्फ एक हवस के चक्कर में इसकी पत्नी पड़ गई थी और उसी चक्कर में यहाँ पर जान चली गई। तो दोस्तों, इसको पकड़कर इसको जेल में डाल दिया जाता है और अब वह बच्चे किस तरह से रहेंगे जिनके सर से बाप का साया हट गया, माँ का साया हट गया, क्योंकि माँ जेल में रहेगी। अब वह बच्चे किससे कहेंगे अपनी ज़रूरत की चीज़ों को और किसके सामने रोएंगे, किसके सामने हंसेंगे। बच्चे अनाथ हो गए, दो बच्चों की ज़िंदगियां बर्बाद हो गई, एक इंसान की जान चली गई और ख़ुद की उस औरत की ज़िंदगी भी अब पूरे ज़िंदगी जेल में रहेगी, सिर्फ और सिर्फ एक पाँच मिनट के सुख के ऊपर, सिर्फ और सिर्फ एक हवस के ऊपर। तो कभी भी ऐसा ना करें जीवन के अंदर, पासा पलटने में देर नहीं लगती है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। जिन चीज़ों को हम नॉर्मल समझते हैं वे कभी भी भयानक रूप धारण कर सकती हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको शेयर ज़रूर कर दिया करें।
और अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।